Hello everyone, welcome back to Gtech Poly. दोस्तों, हम applied Mechanics की स्टडी कर रहे हैं और लास्ट क्लास में हमने chapter number four moment and couple का पार्ट सेकंड कंप्लीट किया था और ये इसका पार्ट थर्ड है जो कि मैकेनिक्स का लेक्चर नंबर फिफ्टीन है। तो लास्ट लेक्चर में हमने दोस्तों एप्लीकेशंस ऑफ Moment स्टार्ट कर दिया था और इसका एक टॉपिक लीवर कंप्लीट कर लिया था। आज की इस क्लास में हम चैप्टर नंबर फोर का जितना भी रिमेनिंग पार्ट है पूरा कंप्लीट कर लेंगे। डेट मीन्स हम आज की इस क्लास में चैप्टर नंबर फोर पूरा कवर कर लेंगे। तो आज हम यहाँ से आगे स्टार्ट करेंगे। पहले SteelYard पढ़ेंगे, फिर LeverSafetyValve पढ़ेंगे, then after couple के बारे में पढ़ेंगे। तो हम ये चैप्टर पूरा कवर कर लेंगे, ठीक है। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी ने Online Mock Test दिया होगा जो मैंने आपको प्रोवाइड किया था, और उम्मीद करता हूँ आप सभी को मॉक टेस्ट दे करके काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो मैं बीच-बीच में इसी तरह से आपके लिए ऑनलाइन टेस्ट लाता रहूँगा जब तक कि आपका ये मैकेनिक्स कंप्लीट नहीं होता। जैसे ही आपका applied Mechanics का syllabus पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम लगातार एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करेंगे, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे और साथ में टेस्ट भी आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। तो इसी तरह से अपना सपोर्ट एंड प्यार बनाए रखिए। आप सभी के इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स आते हैं, देखकर बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक SteelYard. तो SteelYard क्या होता है, बहुत ध्यान से समझना, एकदम स्लोली आपको समझाएँगे क्योंकि थ्योरी भी है और इसका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछा जाता है। बट अभी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो न्यूमेरिकल आने के कम चांस है, थ्योरी में से कुछ भी पुटअप कर सकता है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं होता क्या है SteelYard. ध्यान से सुनिएगा एक एक पॉइंट को, ठीक है। डायग्राम पहले ही बना दिया जिससे टाइम बच सके हमारा। अब देखिए SteelYard को हिंदी में कहते हैं तुला दंड। तुला मतलब होता है दोस्तों तोलना, यानी SteelYard का जो हम प्रयोग करते हैं वो किसी भी वस्तु का वजन तोलने में करते हैं। समझ पा रहे हैं? पहली चीज क्या, SteelYard ये होता है, इसका यूज किसमें करते हैं, तो किसी भी वस्तु का वजन तोलने के लिए हम SteelYard का प्रयोग करते हैं। क्लियर। दूसरी चीज, इनको पॉइंट वाइज आप इसी तरह याद रखिएगा, जो जो बोल रहा हूं मैं लास्ट में आपको स्लाइड में शो भी करा दूँगा, आप उसमें देख के लिख लीजिएगा। तो पहली चीज क्या हो गई, किसी भी वस्तु का वजन तोलने के लिए हम SteelYard का प्रयोग करते हैं, ठीक है। किसके लिए? वजन तोलने के लिए, वजन तोलने के लिए। मार्कर काफी स्लो चल रहा है, कोई बात नहीं, ठीक है, सुनते रहिएगा साथ में। तो इतना समझ आया क्या कि SteelYard का प्रयोग हम किसी वस्तु का वजन तोलने के लिए करते हैं। दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या है कि जो SteelYard होता है दोस्तों, ये लीवर के ही सिद्धांत पर काम करता है। लीवर के मैंने आपको तीन वर्ग बताए थे, प्रथम वर्ग, द्वितीय वर्ग और तृतीय वर्ग। तो ये लीवर के, यह, यह मतलब SteelYard लीवर के, लीवर के प्रथम, प्रथम वर्ग, लीवर के प्रथम वर्ग के सिद्धांत पर काम करता है, के सिद्धांत पर कार्य करता है।
कार्य करता है। अब लीवर का प्रथम वर्ग क्या था? तो लीवर का प्रथम वर्ग मैंने आप सभी को बताया था, जैसे ये कोई लीवर हो तो बीच में जिसमें आलंब होता था, आलंब कहाँ होता था दोस्तों इसमें? आलंब मतलब जो फलक्रम होता था, फलक्रम वो बीच में होता था और दोनों साइड में भार और प्रयास लगा होता था, ठीक है। तो इसमें भी आलंब बीच में ही है, तो इसीलिए हम कह देंगे क्या कि जो SteelYard है हमारा वो प्रथम वर्ग के लीवर के सिद्धांत पर कार्य करता है, because यहाँ पर आलंब जो एफ लिखा हुआ है ये आलंब है दोस्तों, फलक्रम है, यहाँ बीच में है। इतना समझ आया दूसरा पॉइंट। अब आगे सुनिए, ध्यान से सुनिएगा आगे कि जो आपका ये SteelYard है दोस्तों, ये बाईं तरफ भारी होता है। आपको इसकी शेप देख करके ही पता चल रहा होगा, इधर से मोटा है, देखिए यहाँ से इधर को मोटा है ये और इधर को पतला है, तो किधर ये बाईं ओर भारी होता है, इसीलिए हम इसका जो आलंब होता है इसको बाईं ओर लगाते हैं। जबकि आपको पता है लीवर में भी आपको दिखाया था प्रथम सिद्धांत, इस प्रथम वर्ग के लीवर में कि आलंब बिल्कुल बीच में लगाया था हमने, ठीक है, बीच में लगाया था आलंब, लेकिन यहाँ पर क्या है बाईं ओर लगाया गया आलंब, क्योंकि ये बाईं ओर भारी होता है। अच्छा, अगर मैं इसको बीच में लगाता तो क्या होता? तो आप सभी जानते हैं कि आ, कोई लीवर हो या SteelYard हो, अगर उसमें आलंब है तो आलंब के परते वो घूम सकता है, ठीक है। लीवर भी आलंब के परते घूमता था, SteelYard भी घूमेगा आलंब के परते, because ये जो आलंब होता है ये फलक्रम होता है, ये एक तरह का हिंज होता है। हिंज मतलब जानते हैं ना सभी, कब्जा तरह से होता है, तो ये इसके अबाउट रोटेट कर सकता है। अगर मैं इस आलंब को यहाँ ना लगा के सपोज बीच में यहाँ लगाता तो इधर हल्का था इधर भारी था, तो ये नीचे को इस तरह घूम जाता, तो ये क्षैतिज नहीं रह पाता। तो इसको बिल्कुल हॉरिजॉन्टल रखने के लिए, क्षैतिज रखने के लिए आलंब को उस तरफ लगाया गया जिस तरफ ये भारी था, ताकि ये संतुलित रह सके, बैलेंस रह सके। इतना समझ आया। अगली चीज़ क्या है कि अब इसके बाद आप चित्र के बारे में थोड़ा लिख देंगे कि इस SteelYard के चित्र में एक लीवर ए बी दिखाया गया, यहाँ पर एक लीवर लगा हुआ है ए बी, ठीक है, ए बी लीवर है, और क्योंकि ये बाईं तरफ भारी था इसलिए इसका आलंब ए सिरे पर लगाया गया है, ए सिरे की तरफ लगाया गया है, और इसका जो ए सिरा है इस ए सिरे पर हम हुक लगा देते हैं, एक हुक जिसमें कि हम जो हमें वजन तोलना होगा जिस किसी भी वस्तु का, उसका वेट यहाँ पर लटका दिया जाता है, ठीक है। तो इतना समझ आया आप सभी को। तो क्या क्या समझे आप कि SteelYard का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? किसी भी वस्तु का वजन तोलने के लिए SteelYard का प्रयोग करते हैं। SteelYard लीवर के प्रथम वर्ग के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। चित्र में एक लीवर ए बी दिखाया गया है जो आलंब एफ पर आलंबित है। यह आलंब एफ के पर तक घूम सकता है, रोटेट हो सकता है। यह बाईं ओर भारी था इसीलिए हमने आलंब को बाईं ओर लगाया है। इसके सिरे ए पर एक हुक लटका दिया जाता है जिस पर तोले जाने वाला वजन लटकाते हैं। तो ये जो डब्लू है, कैपिटल डब्लू, ये क्या है? ये वस्तु का भार है जो वस्तु हमें तोलनी है, ठीक है। तो ये लिख देंगे हम, तोले जाने वाली वस्तु का भार, तोले जाने वाली तोले जाने वाली वस्तु का भार, वस्तु का भार। यहाँ तक समझ आया? ये हो गया आपका कैपिटल डब्ल्यू के बारे में, ये हुक पर लटका हुआ है इस साइड, क्लियर। और इस हुक का और लीवर का जो सेंटर होता है टोटल, मतलब इसका वेट लगा के सेंटर, क्योंकि किसी भी बॉडी का सेंटर जरूर होगा। जैसे ये आयत है तो इस आयत का सेंटर कहाँ काम करेगा, बिल्कुल बीच में काम करेगा। बट यहाँ पर ये कम मोटा था या ज़्यादा मोटा था, इसीलिए इसका सेंटर बिल्कुल बीच में ना होकर के जिधर भारी है उस साइड इसका सेंटर रहता है। तो इसका जो केंद्र है वो हुक के और आलंब के बीच में होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जी क्या है इसका, जी यहाँ पर सेंटर है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, जी, इसलिए इसको जी से डिनोट किया गया है। समझ पा रहे हैं सभी? अब जी, जब आपको पता है किसी भी बॉडी का वेट हमेशा सेंटर पे काम करता है, तो ये जी पॉइंट पर जो वेट दिख रहा है आपको डब्ल्यू टू, ये SteelYard का वेट है, यानी इसका खुद का भार है SteelYard का। तो यहाँ पर डब्ल्यू टू क्या हो गया दोस्तों, डब्ल्यू टू हो गया यहाँ पर डब्ल्यू टू, ये इंक थोड़ा कम चल रहा है, ध्यान से देख लीजिएगा आप। डब्ल्यू टू हो गया SteelYard का स्वयं का भार, SteelYard का स्वयं का भार, स्वयं का भार, ठीक है। ये SteelYard का वेट हो गया। अब ये डब्ल्यू वन रह गया, एक डब्ल्यू वन क्या है? तो दोस्तों जब भी हम इसको वजन को तोलते हैं, अब यहाँ से आगे आपको बहुत ध्यान से सुनना, because ये वजन को कैसे तोलता है ये आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो ये जो आपका डब्ल्यू वन है ये चल भार होता है। क्या होता है डब्ल्यू वन? चल भार। डब्ल्यू वन इक्वल टू होता है चल भार। चल मतलब होता है जो मूव करता है, जो चलता फिरता रहता है। इंग्लिश में इसलिए हम इसको मूवेबल वेट कहते हैं, मूवेबल वेट, ठीक है, मूवेबल वेट कहते हैं इसको, चल भार कहते हैं डब्ल्यू वन को। अब जब इस पर कोई भी भार नहीं होता लगा हुआ तो ये पूरी तरह से क्षैतिज होता है, इस तरह से बिल्कुल सीधा रहेगा हॉरिजॉन्टल, ठीक है। और ये जो डब्ल्यू वन वेट है ये जीरो पे होता है, यहाँ पर ये दिख रहा है आपको जीरो, तो इस जीरो पर होता है। जैसे ही आप इस हुक पर कोई वेट लगा देते हैं तो ये मूवेबल जो भार था डब्ल्यू वन आपका, ये जीरो से इधर को चलना शुरू कर देता है। जितना ज़्यादा वेट होगा उतना ही आगे ज़्यादा जाएगा। तो जितना यहाँ वेट होता है उसकी रीडिंग ये चल भार बता देता है। जैसे जीरो से ये कहाँ पर रुका है, दस और ग्यारह के बीच में रुका हुआ है, तो हम कह सकते हैं इसका जो वेट है साढ़े दस, अगर केजी में होगा तो केजी लिख देंगे, न्यूटन में होगा तो न्यूटन लिख देंगे। तो इस तरह से हम बता सकते हैं कि इसका वेट कितना आया। तो जितना ये मूवेबल मूवेबल भार जो है, मूवेबल वेट यानी चल भार, ये चल करके इधर आएगा तो यहाँ पर रीडिंग शो कर देगा कि ये वाला वेट आपका कितना था। तो इस तरह से इस वजन को तोल लिया जाता है। समझ पा रहे हैं आप सभी? तो डब्ल्यू वन क्या था यहाँ पर, चल भार था। तो इसका टोटल प्रोसेस उम्मीद करते हैं आप सभी को समझ आ गया होगा कि हम इस हुक पर वजन लटका देते हैं और ये जो चल भार है ये जीरो से आगे बढ़ता रहता है और हमें यहाँ रीडिंग दे देता है, क्योंकि यहाँ पर इसके पतले भाग पर जो बी और सी था इस पर इस निशान बने होते हैं, पैमाने जैसे निशान, जिसपे कि ये रीडिंग देता है कि यहाँ पर कितना वेट आया था हमारा। तो SteelYard का प्रोसेस आप सभी को समझ आया, डब्लू क्या है, डब्लू टू, डब्लू वन, ये सब समझ आ गया। तो अब यहाँ पर भी चूंकि ये लीवर के सिद्धांत पर काम कर रहा है और लीवर Moment के सिद्धांत पर काम करता था, तो यहाँ भी Moment का ही सिद्धांत लगेगा। मतलब हम यहाँ Moment लेंगे किसी एक पॉइंट के अबाउट, वहाँ से एक फॉर्मूला छोटा सा डेराइव कर लेंगे, उस फॉर्मूले का यूज होगा, Questions होंगे। तो आपको फॉर्मूला रटना नहीं है, जस्ट Moment लेना है, जिससे कि हम हर एक क्वेश्चन अगर SteelYard का कोई न्यूमेरिकल हमें देखने को मिलेगा तो हम उसको Moment लेकर के सॉल्व कर सकें। तो आप एक बार इसको यहाँ से लिख सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर के। इसके अलावा इसकी कंप्लीट थ्योरी आप स्लाइड में देख देख के भी लिख लीजिएगा। मैं पहले आपको इसका छोटा सा एक डेराइव करा दूं फॉर्मूला, बस Moment लेकर दिखा दूं कि Moment इसका कैसे लिया जाएगा। तो थोड़ा सा Moment को ध्यान से समझेंगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं Moment। तो जब भी आपको लीवर हो या SteelYard हो या LeverSafetyValve हो, इन सभी में Moment हमेशा आलंब के अबाउट लेना है, ठीक है। तो हम आलंब एफ के परितः आघूर्ण लेंगे, तो यहाँ लिख देंगे आप आलंब, आलंब एफ के परितः आघूर्ण लेने पर, आघूर्ण लेने पर, इंग्लिश में लिख दीजिएगा taking Moment about fulcrum F, ठीक है, taking Moment about fulcrum F. F के अबाउट हम क्या लेंगे, Moment लेंगे, क्लियर। अब Moment में आप सभी को मैंने Moment का सिद्धांत भी बताया था, या तो आप सिग्मा एम बराबर जीरो लिख दीजिए, ठीक है, सिग्मा एम बराबर जीरो से, या आप लिख दीजिए क्लॉकवाइज Moment एक तरफ, एंटी क्लॉकवाइज Moment एक तरफ। और जब आप सिग्मा एम बराबर जीरो लिखेंगे तो इसमें क्लॉकवाइज को प्लस ले लीजिए तो एंटी क्लॉकवाइज माइनस लेना पड़ेगा, या फिर अगर एंटी क्लॉकवाइज को प्लस लेंगे तो क्लॉकवाइज को माइनस लेना पड़ेगा, किसी एक को प्लस किसी एक को माइनस लेंगे, ठीक है। तो जैसे डब्ल्यू वन की बात करें, एफ यहाँ पर पॉइंट है, पॉइंट एफ यहाँ पर है, एफ ये पॉइंट है, और डब्ल्यू वन हमारा यहाँ लगा हुआ है डी पॉइंट पर, डी पॉइंट पर ये डब्ल्यू वन है। तो आप खुद सोचिए कैसे घुमाएगा इसको, ये इस तरह से रोटेट कराएगा, ऐसे ऐसे, मतलब ये क्लॉकवाइज हो गया, समझ पा रहे हैं आप सभी। तो ये डब्ल्यू वन तो क्लॉकवाइज Moment जनरेट करेगा, ठीक है, इस तरह से घड़ी की सुई की दिशा में घूम रहा है इसलिए तो क्लॉकवाइज Moment ले लेंगे हम यहाँ से। तो डब्ल्यू वन क्या हो जाएगा आपका, डब्ल्यू वन का Moment, तो डब्ल्यू वन, डब्ल्यू वन और इनटू में दोस्तों डब्ल्यू वन इंटू दूरी कितनी होगी, तो डी से किसके अबाउट ले रहे हैं, एफ के अबाउट, तो डी से लेके एफ तक की दूरी हम इसे डी एफ कह सकते हैं, ठीक है, डी एफ। यहाँ तक समझ आया, ये क्लॉकवाइज था। अब बात करें डब्ल्यू टू की, तो एफ यहाँ पर है, अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो एफ ये था आपका, इधर डब्ल्यू टू लगा हुआ है, डब्ल्यू टू, तो ये इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा। अगर आपने इसको प्लस लिया तो एंटी क्लॉकवाइज को माइनस ले लीजिए, माइनस में कितना डब्ल्यू टू और इनटू में जी से एफ तक की दूरी, क्या हो जाएगा ये डब्ल्यू टू इंटू में जी एफ, ठीक है, जी एफ हो गया। इसके बाद डब्ल्यू की बात करूँ तो एफ इधर है, डब्ल्यू इधर है, तो ये भी अगर यहाँ पर एफ था, यहाँ आपका डब्ल्यू है, तो ये भी इसको इस तरह से घुमाएगा। कैसे घुमाएगा इसको ये, तो ये भी इसको कैसे घुमा रहा है दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज, तो इसको भी आप यहाँ पर माइनस ले सकते हैं। माइनस में कितना, कैपिटल डब्ल्यू इंटू में, अब इसकी डिस्टेंस कितनी है, कैपिटल डब्ल्यू की डिस्टेंस, तो यहाँ से ए से और एफ तक की, तो ए एफ कह सकते हैं आप इसको, ए एफ। समझ पा रहे हैं सभी? बराबर में जीरो है तो बराबर में यहाँ जीरो लिख देंगे। इतना क्लियर हुआ, उम्मीद करते हैं यहाँ तक समझ आ गया होगा। बस साइन कन्वर्जन में बिल्कुल परेशान नहीं होना। मैंने यहाँ पर क्लॉकवाइज को प्लस ले लिया है, दोनों एंटी क्लॉकवाइज को माइनस। आप ऐसा भी कर सकते थे, इन दोनों को प्लस और इसको माइनस ले लेते, फिर ये जीरो की तरफ जाके इक्वल हो जाता दोनों तरफ का। तो अभी क्या करूंगा मैं, डब्ल्यू वन डी एफ को एक तरफ कर दीजिए, डब्ल्यू वन इंटू में डी एफ इक्वल टू इन दोनों को एक तरफ कर दीजिए, W two into G F और प्लस हो जाएगा इधर जाके जीरो के इधर जाके ये capital W into A F, ठीक है। आप इस तरह से अगर आप सिग्मा एम बराबर जीरो से नहीं करते तब भी आपका क्लॉकवाइज मूवमेंट बराबर एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट आपने कर लिया। तो छोटा सा फॉर्मूला डेराइव होके आ गया, इसको रटना नहीं है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो हम करेंगे उसमें सेम यही मूवमेंट का प्रोसेस लगा देंगे, मतलब क्लॉकवाइज मूवमेंट एक तरफ रख के एंटी क्लॉकवाइज एक तरफ रख के। अब इनमें से क्या होगा, या तो आपको तीनों वेट दे देगा और कोई दो दूरी दे देगा, एक डिस्टेंस पूछ लेगा, या फिर सभी डिस्टेंस दे देगा, दो वेट दे देगा, कोई सा एक वेट पूछ लेगा। तो यहाँ पर दूरी भी पूछ सकता है आपसे, वेट भी पूछ सकता है। चलिए कंफर्मेशन के लिए एक दो क्वेश्चन करके देख लेते हैं SteelYard के न्यूमेरिकल। हालांकि ऑब्जेक्टिव में नहीं आएंगे लेकिन नॉलेज के लिए हम कर लेते हैं, जिससे हमें मूवमेंट लेना और अच्छे से आ सके। तो चलते हैं आगे हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन की ओर। उम्मीद करते हैं ये सभी आपको समझ आ गया होगा, थ्योरी आप स्लाइड में से लिख ही चुके होंगे। तो चलिए चलते हैं न्यूमेरिकल की तरफ, रफ कर दें इसे। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन लिख लिया है हमने, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, बहुत कम टाइम में कवर कर लेंगे इसको, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन करा देते हैं जिससे आपका टॉपिक अच्छे से क्लियर हो सके। तो क्वेश्चन में लिखा है एक SteelYard का भार 70 न्यूटन है, मतलब SteelYard का खुद का भार दे रखा 70 न्यूटन, उसका गुरुत्व केंद्र आलंब से बाईं ओर 15 सेंटीमीटर की दूरी पर है, चलित भार का मान 5 न्यूटन है, हुक तथा आलंब के बीच की दूरी 35 सेंटीमीटर है। यदि चलित भार की स्थिति आलंब से 295 सेंटीमीटर है तो हुक पर लटकाए गए भार की गणना कीजिए। इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले आपको डायग्राम बनाना आना चाहिए। तो SteelYard की शेप इस तरह की होती है, मैंने खाली कर दिया पूरा डायग्राम, आपके सामने बना कर दिखाता हूँ, बहुत फास्टली हम कवर कर लेंगे। इतना करने के बाद आप सभी को पता है इसका जो आलंब होता है दोस्तों, यहाँ पर निशान गुथे होते हैं, आपको निशान गुथने यहाँ मत बनाना निशान, यहाँ डायरेक्ट लिख देना। सपोज आपने क्या किया, यहाँ पर ए पॉइंट दिखाया कोई जिस पे हमारा हुक लटका होता है, ये हुक लगा होता है, ये हमारा ए पॉइंट हो गया दोस्तों। यहाँ पर हमने ये हुक लगा दिया अपना, ठीक है, ये हुक लगा दिया। इस पर हम क्या करते हैं, उस वेट को लटकाते हैं जो हमारा तोले जाने वाला भार है, ठीक है, कैपिटल डब्ल्यू जिसे बोलते हैं। इतना क्लियर। एंड इसके बाद हमारा आलंब होता है, इससे थोड़ा सा पास में यहाँ, यहाँ पर हमारा आलंब रहता है ऊपर की तरफ, इस तरह से, इस तरह से हम आलंब बना लेते हैं अपना इधर, समझ आया। आलंब को हम एफ से प्रदर्शित करते हैं तो एफ हो गया हमारा आलंब। ये पॉइंट ए था, ए बी कोई लीवर होता तो ए बी कर दिया ये, यहाँ पर हम सी पॉइंट दिखा सकते हैं। एंड हमने मान लिया जो हमारा मूवेबल वेट था दोस्तों वो इधर कहीं था हमारा मूवेबल वेट, यानी चल भार, चलित भार हमारा यहाँ पर है। इसको हम क्या कहते हैं, चलित भार को नाम आपको पता होना चाहिए, इसको डब्ल्यू वन बोलते हैं, ठीक है। एंड ए और एफ, तो अब क्वेश्चन में क्या रखा है आपके जी के बारे में क्या बोला है कि जो गुरुत्व केंद्र है SteelYard का वो आलंब से बाईं ओर है, तो आलंब यहाँ पर है, इसका बाईं ओर इधर होगा, तो ए और एफ के बीच में यहाँ पर क्या है, इसका गुरुत्व केंद्र है, centre of gravity. Centre of gravity पर क्या काम करता है, हमेशा SteelYard का खुद का भार काम करेगा, जिसको हमने डब्ल्यू टू मान लिया।
इतना समझ आ रहा है? तो ये हमारा डायग्राम हो चुका है कंप्लीट। अब जो जो दूरियां दी हैं क्वेश्चन में इसको शो कर दीजिए। सबसे पहले SteelYard का भार 70 न्यूटन है, डेट मीन्स डब्ल्यू टू दे रखा है दोस्तों 70 न्यूटन, ठीक है, क्योंकि SteelYard का खुद का भार सेंटर पर काम करता है। इसके बाद क्या बोला है, उसका गुरुत्व केंद्र से आलम, उसका गुरुत्व केंद्र आलंब से बाईं ओर 15 सेंटीमीटर की दूरी पर है। तो इसका जो गुरुत्व केंद्र है यानी ये वाला गुरुत्व केंद्र, ये आलंब के बाईं ओर इधर कितनी दूरी पर है, 15 सेंटीमीटर, मतलब जी एफ का मान दिया है आपको इसमें। क्या दे रखा है दोस्तों, जी एफ इक्वल टू दे रखा है 15 सेंटीमीटर। यहाँ तक समझ आ रहा है। आगे क्या बोला, चरित चलित भार का मान 5 न्यूटन है, चलित भार डब्ल्यू वन होता है। <clears throat> डब्ल्यू वन की वैल्यू हमें दे रखी है दोस्तों, डब्ल्यू वन इक्वल टू पाँच न्यूटन, ठीक है। इसके बाद क्या बोला, हुक तथा आलंब के बीच की दूरी 35 सेंटीमीटर है। हुक ये है हमारा, हुक ये है और आलंब ये है, यानी ए से एफ तक की दूरी, तो हम ए एफ बोल सकते हैं। ए एफ कितना दिया है दोस्तों, 35 सेंटीमीटर, ये 35 सेंटीमीटर दिया है। आगे कह रहा है यदि चलित भार की स्थिति, चलित भार ये वाला है जो हमने डी पॉइंट मान लिया सपोज, यहाँ पर डी पॉइंट, ठीक है। चलित भार की स्थिति आलंब से दो सौ पचानवे सेंटीमीटर, आलंब ये है यानी एफ से और डी तक की दूरी, एफ से डी तक की डी एफ या एफ डी कह दीजिए इसको, ये दो सौ पचानवे दे रखा है, 295 सेंटीमीटर है। तो कह रहा है तो हुक पर लटकाए गए भार की गणना कीजिए, केवल आपको कैपिटल डब्ल्यू निकालना है। मैंने आपसे पहले ही कहा था तीनों दूरियां दे दी, कोई से दो भार दे दिए, एक भार पूछ लिया, या क्या कर सकता था तीनों भार को दे देता, कोई दो दूरियां दे देता, तीसरी दूरी पूछ लेता। हमें सिंपल क्या करना है दोस्तों, Moment लेना है, ठीक है। तो लिख देंगे यहाँ आलंब एफ के परितः आघूर्ण लेने पर, आलंब एफ के परितः आघूर्ण लेने पर, आघूर्ण लेने पर, जब आप आलंब एफ पर आघूर्ण लेंगे तो एक बार तो W one into D F एक तरफ कर लीजिए, डब्ल्यू वन और इंटू में कितना डी एफ या एफ डी बराबर में, ये तो हो गया हमारा कौन सा क्लॉकवाइज वाला, इन दोनों को एक साइड कर देंगे बराबर के इस तरफ, अभी हमने पीछे देखा था। तो डब्ल्यू टू इंटू में जी एफ कितना हो जाएगा, डब्ल्यू टू इंटू में जी एफ, जी एफ और प्लस में, प्लस में ये वाला भी आलंब के इस ओर है तो डब्ल्यू इंटू में ए एफ प्लस में डब्ल्यू और इंटू में ए एफ। अब जो जो वैल्यू पता है उन सबको पुट कर दीजिए। डब्ल्यू वन कितना पाँच है, पाँच लिख दिया, इंटू डी एफ कितना है, डी एफ आपका दो सौ पचानवे है, दो सौ पचानवे लिख दिया। डब्ल्यू टू कितना सत्तर न्यूटन है, डब्ल्यू टू सत्तर लिख दिया, इंटू में जी एफ की वैल्यू जी एफ पंद्रह है, पंद्रह लिख दिया यहाँ, प्लस डब्ल्यू हमें फाइंड आउट करना है, इंटू में ए एफ का मान पैंतीस है। समझ पा रहे हैं सभी? जस्ट कैलकुलेशन करनी है, पहले आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करके इसको इस साइड ले जाइए, माइनस हो जाएगा, पैंतीस से डिवाइड कर दीजिए। चलिए मैं आपको calculator से इसकी कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ, ठीक है।
ऑब्जेक्टिव के पर्पज से इंपॉर्टेंट नहीं है ये, लेकिन मैं आपको सॉल्व कर देता हूँ जिससे हमारा टॉपिक क्लियर हो जाए। दोनों की गुणा की हमने इसमें माइनस कर दिया, फिर कितना, ये वाला दोनों का मल्टीप्लाई सत्तर इंटू में पंद्रह, ठीक है, जितना भी आया चार सौ पच्चीस आ गया, इसको पैंतीस से डिवाइड कर दिया, डिवाइड बाई पैंतीस, तो इस तरह से आपका बारह पॉइंट वन फोर आ गया। डब्लू जो आ गया दोस्तों हमारा कितना आ गया, ट्वेल्व पॉइंट वन फोर न्यूटन, ये आंसर हो गया हमारा, ठीक है। तो जो तोले जाने वाला भार था दोस्तों हमारा कैपिटल डब्लू जो हुक पे लटका हुआ भार है वो ये आ रहा है बारह पॉइंट चौदह न्यूटन। उम्मीद करते हैं आप सभी को समझ आ गया होगा। इसका आंसर देख लें एक बारी, बारह पॉइंट वन फोर न्यूटन बिल्कुल सही आ रहा है दोस्तों। तो ये न्यूमेरिकल भी हम कर चुके हैं इसका, तो बहुत आसान है। तीनों वेट में से कोई दो वेट दे देगा, सभी दूरियां दे करके कोई सा एक वेट पूछ लेगा, या फिर तीनों वेट दे देगा, कोई से दो दूरी देगा, एक पूछ लेगा। इस तरह का क्वेश्चन इससे बनता है न्यूमेरिकल। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को SteelYard अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब मूव करते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर, जिसमें कि हम LeverSafetyValve पढ़ेंगे, यानी लीवर सुरक्षा वाल्व क्या होता है इसे जानेंगे। उसके बाद हम couple पढ़ेंगे। तो couple बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, couple को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, उसमें आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा बनते हैं। तो चलिए इसको रफ करते हैं और देखते हैं अपना अगला टॉपिक। तो देखिए दोस्तों, बात करते हैं अपने तीसरे एप्लीकेशन की, यानी Moment का ये तीसरा एप्लीकेशन है LeverSafetyValve, लीवर सुरक्षा वाल्व। ध्यान से समझेंगे क्या होता है लीवर सुरक्षा वाल्व। थियोरेटिकल टॉपिक है, न्यूमेरिकल भी इससे बन जाता है और दो हज़ार, दो हज़ार दस के एग्जाम में एक बार न्यूमेरिकल पूछा गया था पाँच नंबर में, लेकिन अभी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाले हैं तो न्यूमेरिकल आने के कम चांस है, बट इसको समझ लेते हैं फिर भी, ठीक है। तो देखिए लीवर सुरक्षा वाल्व, सुरक्षा तो सभी जानते हैं, सेफ्टी। तो ये लीवर सुरक्षा वाल्व जो होता है क्या काम करेगा, ये सुरक्षा प्रदान करने का काम करेगा। अब ये किसको सुरक्षा प्रदान करता है इसको आप ध्यान से समझेंगे। तो जितने भी आपके भाप बॉयलर होते हैं, क्या होते हैं, भाप बॉयलरों, भाप बॉयलरों एंड जो भी आपके दाब पात्र होते हैं, भाप बॉयलरों या फिर दाब पात्रों में, दाब जानते हैं ना जिनमें प्रेशर बनता है बहुत ज़्यादा, एंड दाब पात्रों में, ठीक है, दाब पात्रों में जब प्रेशर बहुत अधिक हो जाता है, यानी जितने भी आपके प्रेशर वेसल्स होते हैं या आपके जो भी भाप बॉयलर होते हैं, उन सब में जब दाब बहुत ज़्यादा अधिक हो जाएगा तो उसको, किसको, भाप बॉयलर को फटने से बचाने के लिए हम लीवर सुरक्षा वाल्व का यूज करते हैं। समझ पा रहे हैं आप सभी? तो हम क्या बोलेंगे, लीवर सुरक्षा वाल्व का यूज भाप बॉयलरों एवं दाब पात्रों में दाब अधिक होने पर इसको फटने से सुरक्षा के दृष्टिकोण से प्रयोग किया जाता है। क्लियर? अब ये काम कैसे करता है ध्यान से सुनिएगा। तो काम करने का मतलब क्या दोस्तों, मैं एक जनरल एग्जांपल से समझाता हूँ आपको। आप सभी ने प्रेशर कुकर देखा है, सभी के घरों में होता है प्रेशर कुकर, जिसमें आप लोग दाल चावल वगैरह बनाते हैं तो उसमें एक सीटी होती है, तो सीटी में भी एक बाल्ब लगा होता है, ठीक है। तो वो बाल्ब भी क्या करता है, उस प्रेशर कुकर को फटने से बचाने का काम करता है। कैसे करता है, जब कुकर के नीचे आपकी हीट ज़्यादा हो जाती है तो हीट ज़्यादा होने से उसके अंदर क्या होता है, बाष्प का दाब बहुत अधिक बढ़ जाता है, और जैसे ही दाब बहुत ज़्यादा अधिक बढ़ जाएगा तो सीटी ऊपर होती है, डेट मीन्स बाल्ब खुल जाता है। बाल्ब खुलने से जो बाष्प होती है, जो भाप होती है, बाहर निकल जाती है एंड दाब कम हो जाता है, तो फिर से बाल्ब ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो इसी तरह से लीवर सुरक्षा बाल्ब में भी, लीवर सुरक्षा बाल्ब में जो बाल्ब लगा होता है वो भी क्या होता है, जब प्रेशर बहुत अधिक हो जाएगा तो ये बाल्ब खुल जाता है, स्वतः ही खुलता है, ऑटोमेटिक अपने आप खुल जाता है, और जो उसके अंदर की बाष्प होती है वो बाहर निकल जाती है, और बाष्प बाहर निकलने से दाब कम हो जाता है, तो फिर ऑटोमेटिक ये बाल्ब फिर से बंद हो जाता है। जैसे मैं आपको डायग्राम को ध्यान से समझेंगे, डायग्राम में ये बाल्ब दिखा रखा है, आप शेप पर मत जाना, शेप जैसी बुक में थी मैंने बना दी आपके सामने। ये डायामीटर है बाल्ब का, डी डायामीटर का बाल्ब है कोई, जो यहाँ पर दिखा रखा है आपको। तो जैसे इसका प्रेशर ऊपर को जो प्रेशर लग रहा है, ये प्रेशर बहुत ज़्यादा अधिक हो जाएगा तो ये बाल्ब ऑटोमेटिक खुल जाता है और बाष्प बाहर निकल जाती है, और जैसे ये प्रेशर कम हो जाएगा तो बाल्ब फिर से बंद हो जाता है। इस तरह से सुरक्षा प्रदान करेगा भाप बॉयलरों को और दाब पात्रों को, ठीक है। अब आते हैं इसके फॉर्मूले की तरफ। थ्योरी सभी समझ गए, लिख लेंगे थ्योरी सभी लोग। थ्योरी में क्या लिखना है तो स्लाइड में जो आपको शो हो रहा है उसे देख देख के लिख लीजिएगा कि लीवर सुरक्षा वाल्व का प्रयोग भाप बॉयलरों एवं दाब पात्रों में दाब अधिक होने पर फटने से सुरक्षा के दृष्टिकोण से प्रयोग किया जाता है। इसमें जब भाप का या बाष्प का दाब अधिक हो जाता है तो ये वाल्व स्वतः ही खुल जाता है, और जब दाब कम हो जाता है तो ये वाल्व स्वतः ही बंद हो जाता है। इस तरह से आप याद रखेंगे, इसकी थ्योरी लिख लेंगे इजीली। अब आते हैं इसके फॉर्मूले की ओर कि इसका फॉर्मूला कैसे डेराइव करना है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। बहुत टफ नहीं है, न्यूमेरिकल आप बहुत इजीली लगा सकते हैं। ये डायग्राम देख के बिल्कुल डरना नहीं है आपको, आसान सा डायग्राम है। ऊपर देखिए ये लीवर दिखा रखा है कोई एफ ए, एफ ए एक लीवर है जिसमें कि एफ आलम्ब है इसका, और आपको पता है आलम्ब के प्रति ये आलम्ब के प्रति ये घूम सकता है, ठीक है। एफ के अबाउट ये लीवर रोटेट हो सकता है, घूम सकता है। यहाँ तक समझ आ रहा है। एंड यहाँ जो जी पॉइंट है ये लीवर का सेंटर है जी, जिस पर कि ये जो डब्ल्यू टू वेट काम कर रहा है, तो आप सभी को पता है सेंटर पर हमेशा खुद का भार काम करता है, तो लीवर एफ ए का जो भार है वो डब्ल्यू टू है, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं हम लीवर का भार, लीवर का जो भार है दोस्तों, लीवर का भार ये है डब्ल्यू टू। समझ आ रहा है लीवर का भार क्या है, डब्ल्यू टू है। चित्र में एक ऐसे लिखना आपको, चित्र में एक लीवर एफ ए दिखाया गया है जिसका भार डब्ल्यू टू है। यहाँ तक क्लियर हुआ। डब्ल्यू वन क्या है आपका, डब्ल्यू वन वही है चल भार या चलित भार कह सकते हैं आप। मूवेबल वेट है आपका जो डब्ल्यू वन है, ये ये चल भार हो गया, डब्ल्यू वन हो गया, डब्ल्यू टू हो गया, लीवर ये हो ही गया आपका इधर जो था। इसके बाद ये जो डब्ल्यू दिखा रखा है बाल्ब का भार है दोस्तों, बाल्ब का भार, ठीक है, वेट ऑफ वाल्व कह सकते हैं इंग्लिश में आप, बाल्ब का भार।
ये क्या है वाल्व का भार? डब्लू, याद रहेगा ना। इंग्लिश में कहते हैं वेट ऑफ लीवर, इसको मूवेबल वेट, इसको वेट ऑफ वाल्व, ठीक है, तीनों चीज़ हो गई। तो ये हमारे तीनों वेट समझ आ गए। इसके बाद नीचे देखा तो पी फॉर प्रेशर होता है, पी फॉर प्रेशर मतलब दाब है दोस्तों, ये ये दाब है पी, ठीक है। अगर हम दाब को बल में चेंज करें, प्रेशर फोर्स बताएं, इसका दाब बल क्या होगा, तो बल यहाँ लिख सकते हैं। अब ये जो बल ऊपर की ओर लीवर पर जो बल काम करेगा, ठीक है, ऊपर की ओर, ऊपर की ओर लीवर पर लगने वाला बल, लगने वाला, लगने वाला बल, लगने वाला बल, इसको हमने सपोज एफ मान लिया, ठीक है, एफ लगने वाला बल एफ। अब अगर हमें एफ की वैल्यू निकालनी है, मतलब इस प्रेशर से हम एफ की वैल्यू निकाल सकते हैं। आप सभी ने फॉर्मूला पढ़ा होगा, दाब बराबर दोस्तों बल बटे क्षेत्रफल, pressure equal to force upon area. सभी ने पढ़ा है ये फॉर्मूला, यानी pressure equal to force upon area. इस एरिया को इस साइड ले जाओ तो यहाँ से फोर्स निकल आएगा, तो एफ क्या निकल के आएगा, पी प्रेशर हो गया इनटू एरिया। अब ये जो वाल्व होता है दोस्तों, ये वाल्व गोल होता है, कैसा होता है, सर्कुलर की फॉर्म में होता है, और इसका डायामीटर डी दे रखा है। ये जो व्यास है दोस्तों, ये कितना डी दिया गया है। अब व्यास अगर हमें पता हो, एरिया निकालना हो, तो हम सबने बहुत अच्छे से पढ़ा है। ये तो प्रेशर हो गया, एरिया होता है pi by four D square. क्या होता है, pi by four D square. अरे वृत्त का क्षेत्रफल आपने पढ़ा है ना सभी ने, पाई आर स्क्वायर होता है, पाई आर स्क्वायर. अब आर को हमने डी बाई टू लिख दिया तो pi D square upon four हो जाएगा इस तरह से। तो ये एफ का मान आ गया जो इस प्रेशर को हमने फोर्स में कन्वर्ट कर लिया इस तरह से। तो ये सभी वैल्यू आप सबको समझ आ गई। अब हमें कुछ नहीं करना, सिंपल Moment लेना है आलंब के अबाउट और एक फॉर्मूला निकाल के दिखा देना है। तो ये सभी पॉइंट आप नोट कर लीजिए एक बार वीडियो को पॉज करके क्या क्या है। अब मैं आपको Moment लेकर दिखा देता हूँ, ठीक है, हटाएँ इसे। चलिए अब देखिए यहाँ लिख दीजिए आलंब एफ के परते Moment लेने पर, थोड़ा फास्ट करते हैं। आलंब एफ के परितः Moment लेने पर, आलंब एफ के परितः Moment मतलब आघूर्ण लेने पर, taking Moment about fulcrum F, इस तरह लिख लीजिएगा आप। अब आपको एफ के अबाउट Moment लेना है, डब्ल्यू वन है, एफ इधर है तो डब्ल्यू वन एफ, जैसे एफ इधर है डब्ल्यू वन यहाँ लगा तो ऐसे घुमाएगा, ऐसे मतलब ऐसे क्लॉकवाइज घुमाएगा। इसको प्लस ले लीजिए, ये भी क्लॉकवाइज घुमाएगा नीचे की ओर प्लस, ये भी क्लॉकवाइज घुमाएगा प्लस, तीनों को प्लस ले लिया। प्रेशर ऊपर की ओर लग रहा है तो प्रेशर का जो फोर्स होगा उसको हम माइनस में ले लेंगे, because ये एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा। देखिए ये डब यहाँ पर एफ पॉइंट है आपका, पॉइंट एफ है ये, ठीक है। डब्ल्यू वन ऐसे लग रहा है तो ये डब्ल्यू वन इस तरह से रोटेट कराएगा, मतलब घड़ी की सुई की दिशा में। यहाँ पर डब्ल्यू टू लगा हुआ था, ये वाला डब्ल्यू टू, ये भी सेम इसी डायरेक्शन में घुमाएगा, तो इसे भी प्लस ले लेंगे।
ये डब्लू लगा नीचे की ओर डब्लू, तो ये भी सेम इसे ऐसे ही घुमाएगा, तो इसे भी हम प्लस में ले लेंगे। तो ये तो हमारे तीनों कैसे हो गए, प्लस में हो गए, जो कि क्लॉकवाइज घुमा रहे थे। या आप तीनों को माइनस भी ले सकते हैं, या ऐसा करिए इन तीनों को क्लॉकवाइज वाले को एक तरफ कर लीजिए और जो प्रेशर वाला है जो ऊपर की ओर लग रहा था, यहाँ पर एफ है इधर और जो प्रेशर लग रहा है ये पी ऊपर की ओर, तो ये कैसे घुमाएगा इसको, एंटी क्लॉकवाइज, तो इसको एक तरफ ले लीजिएगा, ठीक है। क्लॉकवाइज को एक तरफ, एंटी क्लॉकवाइज को एक तरफ, इस तरह से ज़्यादा आसान पड़ेगा, प्लस माइनस का चक्कर खत्म हो जाता है। तो क्या होगा, डब्लू वन Moment ले रहे हैं तो डब्लू वन इंटू में कहाँ तक की दूरी, एफ तक की दूरी, डब्लू वन सी पॉइंट है, सी से एफ तक की दूरी सी एफ कह देंगे हम इसको, सी एफ प्लस में W two, W two into दूरी क्या होगी डब्लू टू के लिए, जी से और एफ तक की दूरी जी एफ प्लस में डब्लू, डब्लू इंटू दूरी क्या होगी दोस्तों, यहाँ से बी से एफ तक की बी एफ, समझ आ रहा है, बराबर में ये तो हो गए सभी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज ऊपर की ओर प्रेशर का जो फोर्स था एफ था ना, वो तो एफ ले लेंगे और इंटू में दूरी कितनी है, ये भी बी पॉइंट पे ही काम कर रहा है, तो बी से एफ तक की दूरी बी एफ कह दीजिए इसको, बी एफ, समझ आ गया। यहाँ चाहे तो आप एफ का मान पुट कर दीजिएगा, सी एफ प्लस में डब्लू टू इंटू में जी एफ प्लस में डब्लू इंटू में बी एफ बराबर एफ की वैल्यू क्या थी, P into pi by four D square, ये तो एफ की वैल्यू थी जस्ट पहले अभी आपको बताई थी पीछे, और ये क्या है बी एफ। तो इस तरह से हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसको दिखा सकते हैं। यहाँ पर डायरेक्ट पी क्यों नहीं लिखा, because हम जो Moment लेते हैं फोर्स इनटू डिस्टेंस होता है ना कि प्रेशर इनटू डिस्टेंस, तो इसलिए मैंने यहाँ पर प्रेशर नहीं लिया, इसका प्रेशर फोर्स लिया है, क्लियर ना, because Moment क्या होता है, बल गुणा दूरी, ना कि दाब गुणा दूरी, तो इसलिए मैंने दाब को बल में चेंज कर दिया था, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला आ गया। तो इसमें भी क्या होगा, जो न्यूमेरिकल बनेगा आपको W one W two W तीनों भार दे सकता है आपको, ठीक है, प्रेशर का मान दे सकता है, व्यास दे सकता है, और दो तीन दूरियां देगा तो कोई सी एक दूरी पूछ लेगा, या फिर सभी दूरियां दे करके कोई सा एक भार आपसे पूछ सकता है या दाब पूछ सकता है। जस्ट Moment लेके इसी तरह से आपको सॉल्व कर लेना। एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपको इस पर सॉल्व करके दिखा देता हूं, जिससे कि आपका LeverSafetyValve भी बहुत अच्छे से क्लियर हो सके। उम्मीद करते हैं आपको ये भी समझ आ गया होगा, थ्योरी आपने इसकी स्लाइड में से लिख ली होगी। तो चलिए बात करते हैं इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन की। पहले इसको रफ करते हैं फिर न्यूमेरिकल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, बात करते हैं इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन की। पहले मैं क्वेश्चन को रीड करता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। एक सुरक्षा वाल्व की छड़ का भार 40 न्यूटन है, इसका गुरुत्व केंद्र वाल्व के केंद्र से 90 एम एम की दूरी पर स्थित है, जो आलंब से 80 एम एम पर है। यदि वाल्व का व्यास और भार क्रम से 70 एम एम एंड 60 न्यूटन हो तो बॉयलर में भाप का दाब 1 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर रखने के लिए 750 एम एम लंबी छड़ के सिरे पर लटकने वाले भार का न्यूनतम परिमाण ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन को ध्यान से सुन लिया आप सभी ने।
अब जब भी आपको या तो LeverSafetyValve का क्वेश्चन हो या SteelYard का हो, पहले डायग्राम ही बनाना पड़ेगा। तो आप इतना कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम प्लीज़ करके एग्जाम में मत बना के आइएगा न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए, ठीक है। हालांकि अब तो ऑब्जेक्टिव है, मैं कन्वेंशनल की बात कर रहा हूँ, अगर आता भी तो इतना बड़ा नहीं बनाते हम, इजीली बहुत आसान सा डायग्राम बना के तब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। डायग्राम में क्या करना होता है आपको, सिंपल एक लीवर की तरह बनाते हैं आप, इस तरह से एक सीधी लाइन खींच लेते हैं, ठीक है। एक तरह से लीवर है ये आपका, जो एफ ए था, एफ फॉर आलम्ब साइड में रहता है आपका LeverSafetyValve में लीवर का। इसके बाद बीच में आपका डी, जी पॉइंट होता है, जी पॉइंट आप सभी को पता है, जी पर लीवर का वेट काम करता है, लीवर का वेट हमने सपोज डब्ल्यू टू मान लिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम बाल्ब बना देते हैं, बाल्ब जो कि बी पॉइंट पे है बाल्ब, तो ये बाल्ब जो था इस बाल्ब का बाहर डब्ल्यू नीचे की ओर ले लेंगे इस तरह से, समझ पा रहे हैं। और चल बाहर की कंडीशन क्वेश्चन में दे रखी है, इसने बोला है 750 एम एम लंबी छड़ के सिरे पर लटकने वाले बाहर, तो सिरे पर लटका रखा है, इस बार यहाँ पर लटकाया है। ये जो डब्ल्यू वन वेट था ये बिल्कुल सिरे पर लटका दिया इस क्वेश्चन में, यानी यहाँ दे रखा है W one, W one, W और डब्ल्यू टू और डब्ल्यू, ये सारे वेट आ गए। डब्ल्यू के जस्ट नीचे प्रेशर लगता है, तो इसीलिए इसी पॉइंट पर यहाँ पर ही क्या काम करेगा, प्रेशर काम करेगा, ठीक है। यहाँ पर जो पी लगता है, सिंपल समझने के लिए मैंने आपको इसे इस तरह से बना रखा है आपके लिए, ताकि ईजी हो सके। ये क्लियर हुआ इतना, और तो कुछ नहीं बचा, चारों फोर्स आ गए हमारे, डिस्टेंस हमने शो कर ली, एफ है, बी है, जी है, ए है, बस हो गया काम। अब मूवमेंट ले लीजिए इजीली। अब देखिए क्या क्या दूरियां दे रखी हैं, कितनी कितनी वैल्यू दे रखी है, मैं इसको रफ करता हूँ और इधर सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ। तो इतना बड़ा ना बना के आप बिल्कुल सिंपल सा एक लाइन डायग्राम खींच लीजिएगा इस तरह से। बस हमें तो न्यूमेरिकल सॉल्व करना है मूवमेंट लेकर के, जिससे ईजी हो जाएगी क्वेश्चन। क्या क्या दिया है, सबसे पहले लीवर सुरक्षा वाल्व की छड़ का भार, छड़ कहते हैं जो इसका लीवर है ये वाला, तो इसकी छड़, तो इसका भार यानी कि जी पॉइंट पर जो वेट काम कर रहा है डब्ल्यू टू, ये दे रखा है चालीस न्यूटन। तो क्या दिया है दोस्तों हमें, डब्ल्यू टू दे दिया चालीस न्यूटन। इतना समझ आया। अब कह रहा है इसका गुरुत्व केंद्र, किसका गुरुत्व केंद्र, छड़ का गुरुत्व केंद्र, यानी ये जो जी पॉइंट है, जी पॉइंट ये, ये बाल्ब के केंद्र से नब्बे एम एम की दूरी पर है। बाल्ब का केंद्र ये है, तो यहाँ से यहाँ तक ये नब्बे एम एम दिया है, यानी बी जी दे रखा है यहाँ पर, बी और जी कितना नाइन्टी एम एम। इतना समझ आया। इसके बाद आगे क्या बोला है, स्थित है जो आलंब से अस्सी एम एम पर है, जो मतलब पास वाले के लिए आता है, जो कौन, बाल्ब का जो केंद्र है वो, तो बाल्ब का केंद्र आलंब से अस्सी एम एम पर है। ये जो है ये यहाँ से यहाँ तक अस्सी एम एम है। अब देखने में ये कम लग रहा है ज़्यादा, लेकिन परेशान ना हो, ये जस्ट डायग्राम बनाया है, लेकिन क्वेश्चन में जो कह रहा है वो यही कह रहा है। यहाँ ध्यान से पढ़िए, गुरुत्व केंद्र किसका, छड़ का गुरुत्व केंद्र बाल्ब के केंद्र से नब्बे एम एम की दूरी पर हो गया बीजी। जो, जो मतलब ये बाल्ब का जो केंद्र है वो आलंब से अस्सी एम एम पर है, तो आलंब से अस्सी एम एम पर है, इसका मतलब क्या दे दिया, एफ बी दे रखा है, बी एफ कह दीजिए या फिर एफ बी कह दीजिए, एक ही मतलब है। कितना दे रखा है ये आपको, ये दे रखा है अस्सी एम एम, इतना समझ आया? आगे कह रहा है यदि बाल्ब का व्यास, बाल्ब का व्यास स्मॉल डी होता है, बाल्ब का व्यास कितना है, बाल्ब का व्यास सत्तर एम एम है, सत्तर एम एम एंड और बाल्ब का जो भार है वो साठ न्यूटन है। बाल्ब का भार मतलब डब्लू, जो डब्लू है वो कितना दे दिया हमें, सिक्सटी न्यूटन दे रखा है। देन आफ्टर आगे पढ़ते हैं तो बॉयलर के भाप का दाब, भाप का दाब मतलब प्रेशर पी की वैल्यू दे रखी है वन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। यहाँ तक समझ आया। आगे क्या बोला है फिर, रखने के लिए सात सौ पचास एम एम लंबी छड़, छड़ की टोटल लंबाई एफ से लेकर ए तक की दूरी, यानी एफ ए दे रखा है कितना, एफ ए सात सौ पचास एम एम। ये रखने के लिए सिरे पर लटकने वाले, यानी ये जो लटका हुआ है सिरे पर, इसके भार का मान बताना आपको, यानी डब्ल्यू वन की वैल्यू आपको यहाँ से कैलकुलेट करके बतानी है कितनी होगी। ये सब वैल्यू दे रखी थी हमें, ये डायग्राम मैंने छोटा सा बनाया था आपको समझने के लिए। जस्ट क्या करना है आपको, Moment लेना है एफ के परितः आघूर्ण लेने पर, एफ के परितः आघूर्ण लेने पर, लेने पर जब दोस्तों एफ के परितः आघूर्ण लेंगे, जो नीचे की ओर है एक तरफ कर लीजिए, ऊपर की ओर जो लग रहा है उसे एक तरफ, तो डब्ल्यू वन इंटू ए से एफ तक की दूरी क्या हो जाएगा, ये W one into A F plus में W two into G F, W two into G F plus में W into B F, W into B F, नीचे की ओर वाले तीनों आ गए, बराबर में ऊपर की ओर पी, ये प्रेशर था, इसको फोर्स में लिखेंगे तो एफ लिख देंगे, तो एफ और इंटू में ये दूरी भी कितनी है बी एफ। समझ आया दोस्तों, एफ इंटू बी एफ। तो ये यहाँ पर पॉइंट है एफ और ये एफ फॉर यहाँ फोर्स है, प्रेशर फोर्स, ठीक है, परेशान ना हो, कंफ्यूज ना हो इसको लेकर के। ये तो एफ बल था और ये वाला पॉइंट था, ठीक है। हो सकता है तो आप इसको आ, कुछ और शो कर सकते हैं या इसको कोई और पॉइंट ले सकते थे, कोई बात नहीं, क्लियर हो गया ना सबको। बस वैल्यू पुट कर दीजिए, डब्ल्यू वन हमें कैलकुलेट करना है, डब्ल्यू वन निकालना है, ए एफ की वैल्यू, ए से एफ तक की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है सात सौ पचास, ये है सात सौ पचास, इसको यहाँ सात सौ पचास रख दिया, प्लस में डब्ल्यू टू कितना दिया, डब्ल्यू टू ये रहा चालीस न्यूटन, चालीस इंटू जी एफ की वैल्यू जी एफ, जी एफ यहाँ से यहाँ तक, जी एफ कितना है, तो जी एफ नहीं दे रखा, कोई बात नहीं, निकाल सकते, नहीं दे रखा तो। बी एफ यहाँ से यहाँ तक हमें कितना दिया था, नब्बे दे रखा, बी एफ नब्बे दे रखा था ये, नहीं एफ बी, एफ बी अस्सी है और बी जी कितना था, नब्बे था, दोनों को जोड़ दीजिएगा, तो जब दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा ये, इन दोनों को जोड़ दीजिए और आठ दूनी सोलह सत्तर, एक सौ सत्तर हो गया यहाँ से यहाँ तक का, तो कितना आ जाएगा ये वन सेवन जीरो, ठीक है, समझ आ रहा है ना। बी से जी तक की दूरी अस्सी प्लस नब्बे, अस्सी तो हमें क्या दे रखा था, एफ से बी तक की, एफ से बी तक की, और नब्बे थी बी से जी तक की, दोनों को जोड़ दिया ये आ गया। प्लस में डब्लू की वैल्यू कितनी है, तो डब्लू दे रखा है हमें क्वेश्चन में, डब्लू ये रहा सिक्सटी, Into B F, B F कितना है यहाँ से यहाँ तक, एफ और बी ये रहा अस्सी है, अस्सी लिख दिया, बराबर एफ, एफ की वैल्यू निकालनी पड़ेगी हमें। एफ कैसे निकालते हैं, तो एफ का फॉर्मूला अभी लिखवाया था आपको, P into pi by four D square, ठीक है। तो यहाँ पर पी की वैल्यू रखेंगे, एक दे रखा है, पाई बाई फोर डी, व्यास कितना दिया था, व्यास सत्तर था, सत्तर का स्क्वायर। इसको calculator से कैलकुलेट कर सकते हैं हम, कितना आ रहा है, मैं निकाल ही देता हूँ, चलिए। पाई बाई फोर इंटू में सत्तर का स्क्वायर, तो ये बहुत ज़्यादा आ रहा है, कोई बात नहीं, three eight four eight point four five इतना न्यूटन आ गया फोर्स, ठीक है, ये वाला। तो इसको यहाँ लिख दीजिए, सीधे एफ का मान लिख देते हैं हम यहाँ पर three eight four eight point four five, और बी एफ का मान, बी एफ ये है अस्सी, अस्सी रख दिया। अब यहाँ से कुछ नहीं करना, सिंपल कैलकुलेट कर लीजिए, सात सौ पचास डब्ल्यू वन प्लस इन सबको कैलकुलेट करेंगे तो कितना, चालीस इंटू एक सौ सत्तर, एक, एक सौ सत्तर प्लस में sixty into eighty equal to one one six double zero equal to, अगर इसे कैलकुलेट करें three eight four eight point four five into eighty, जितना भी आया इसमें से इसको इस साइड ले जाके माइनस कर देते हैं, इसको इधर ला रहा हूँ मैं, डायरेक्ट कर देता हूँ माइनस ग्यारह हज़ार छः सौ को। जब ग्यारह हज़ार छः सौ को माइनस करेंगे यहाँ से तो ये जो भी वैल्यू आई इसको सात सौ पचास से भाग कर दीजिए, सात सौ पचास से इसमें डिवाइड कर देंगे सात सौ पचास, तो ओवरऑल आंसर आ गया हमारा three nine five point zero three four, तो जीरो थ्री कह सकते हैं। इतने न्यूटन आ गया हमारा दोस्तों चल भार की वैल्यू, ठीक है। तो चल भार का मान आ रहा है हमारा बिल्कुल सही आ रहा है तीन सौ पचानवे पॉइंट जीरो थ्री, इसे कितना बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा इसका सॉल्यूशन। तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, आसान था, बस थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन था, कंफ्यूज मत होना। और आप इसे स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, बिकॉज आपका ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, कन्वेंशनल क्वेश्चन नहीं आएंगे, बट मुझे टॉपिक क्लियर करना था इसलिए बताना जरूरी था। तो आपका LeverSafetyValve भी हो गया, SteelYard भी हो गया। अब आता है couple. तो मैं सोच रहा हूँ couple के लिए एक छोटा सा पार्ट अलग से बना दूं, बिकॉज couple से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं, तो हम उसको इसमें इंक्लूड नहीं करते। अलग से दस से पंद्रह मिनट का लेक्चर मैं अभी बना दे रहा हूँ, उसको अलग से प्रोवाइड कर दूंगा आपको, ताकि आप उसके नोट्स अच्छे से बना सकें। बिकॉज couple से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, couple की डेफिनेशन बनती है, couple का Moment कैसे लिया जाता है, मैग्नीट्यूड क्या होता है couple का, उसके आ, क्या क्या करेक्टरिस्टिक होती हैं, विशेषताएं क्या होती हैं couple की, तो उसको मैं अलग से पढ़ा दूंगा आपको, ठीक है। तो अभी के लिए इस लेक्चर के लिए इतना ही रखते हैं, आप इसको देख लीजिए, जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगे लिख लीजिए इसमें से, बाकी जल्दी से कोर्स कवर करके फिर हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं बहुत जल्द अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।